गुड मॉनिंग दियर चिल्डरेंग वेलकम टू हिंदी लेक्छर आज हम व्याकरण में देखेंगे मुहावरे यह तो मुहावरों के बारे में आप लोगों ने इंग्लीश में पढ़ाई रहेगा इडियम्स कहते हैं उसको क्या कहते हैं इडियम्स हुइं को मुहावरा हिंदी में उसको मुहावरा कहते है मुहावरा मतलब श एक شब्द समूह से ज़्यादा दो या तीन चार शब्द भी शब्द समूह देता है उसको एक अलग आर्त होता है उसके बारे में आप हम लोग आज जानने वाले हैं देखो भाशा में कुछ शब्द समूह विशेश अर्थ प्रकट करते हैं जैसे फर्स्ट एक्जाम्पल शिवा जी ने दुश्मन के दान्त कट्टे कर दिये दान्त कट्टे कर दिये एदेखो कितने शब्द इसमें रेकांकित किया गया है इसको दान कट्टे कर दिये चार शब्द चार शब्द एक साथ में मिलकर आये हैं उसको कहते हैं मुखावरा अलग-अलग दानध का अर्था है आपको मालूमें खट्टे अलग मालूमें कर मालूमें दीये इसका पूरा मिल्कर अर्था अलग होता है इसका जो मूल अर्थ को विसेश डंग से प्रकट करते हैं देको इदा दान्त कट्टे करना इसका मीनिंग क्या होता है आपको मलब हरा देना या परेशान करना शिवा जी ने दुश्मन के दान्थ कट्टे कर दिये इसका अर्थ क्या होता है दुश्मन दान्थ शिवा जी ने दुश्मन को हरा दिया समझा उसका मीनिंग ओ होता है लेकिन अलग अलग दान का मीनिंग अलग कट्टे का मीनिंग अलग कर का मीनिंग अलग लेकिन सात में मिलकर एक विसेश अर्थ प्रकट करता है इसके लिए इसको क्या कहते हैं मुहावरा आया समझ में शिवा जी ने दुश्मन के दान्त कट्टे कर दिये इसकी एक विसेशता है क्या मालूम है क्या यह क्रिया के रूप में हमेशा आता है हक्का बक्का होना आश्चर्य चक्कित होना अक्का बक्का होना इसको सबको मुहावरे कहते हैं शेर को देखकर चरवा है के प्राण सूक गये प्राण क्या अच्छली सूक जाते क्या प्राण सूकते क्या कभी नहीं उसका आर्थ क्या होता है बहुत डर जाना डरता शेर को देखकर चरवा है डर गया चरवा है के प्राण सूक गये डर गया उसका मीनिंग डर गया आया में 30 चनवरी 1948 को गांधी जी चल बसे का मर आर्थ क्या होता है उनका नीधन हो गया मर गये समझा चल बसे जाक चल कर बैट गये क्या आईसा नहीं उसका आर्थ वो नहीं हो मर गये इन वाक्यों में आबी तीन वाक्या हम लोगों ने देखा उसमें दान्त कट्टे कर दिये प्राण सूक गये और चल बसे जैसे शब्द समूह पर ध्यान दीजिए दान कट्टे करना का आर्थ है हारा देना या परेशान करना प्राण सूक जाना का आर्थ है बहुत डर जाना चल बसना का आर्थ है मर जाना इस प्रकार विशेश अर्थ प्रकट करने वाले शब्द समूह या मुहावरे सीधी साधी बात को अनोके ढंग से प्रकट करते हैं आएसा भी बोल सकते हैं 30 जनवरी उन्नी सव आड़तालिस को गांदी जी मर गए ऐसा भी बोल सकते थे लेकिन वहावरों का उपयोग किया तो वह वाक्य अच्छा लगता है सुनने में पढ़ने में अच्छा लगता एक स्टैंडर्ड लगता है वाक्य में इसके लिए इस शब्द सम्मुहों का उपयोग किया जाता है आया समझ में इसकी परिभाशा क्या है मुहावरों को परिभाशा में मूल अर्थ को विसेश ढंग से प्रकट करने वाले शब्द सम्मुहों को मुहावरा कहते हैं मुहावरे प्रायहा क्रिया के रूप में होते हैं मैंने अभी बताया आपको क्रिया के रूप में होते हैं देखो हम लोगों ने स्टोरी पड़ा है शिकारी ने दाना दाना बिकेरा और उसके उपर क्या किया जाल बिचाया जाल में आकर कबूतर फज गये दाना चुग ने के लिए निचे आये ते कबूतर फस गये लेकिन क्या किक net कबूतरों ने मिलकर एक्ता के साथ जाल को साथ में लेकर उपर उड़ गये उसको देखकर शिकारी हकाबका हो गया उसका मींग क्या है आश्चरे चक्कित हो गया अभी क्या करेगा वो वो सब मिलकर उपर तो उड़ गया उसका तो हक्का बक्का हो गया इस तरह क्रिया के रूप में होते हैं यह जो मुहावरे हैं क्रिया के रूप में आते हैं आया क्या समझ में देखेंगे आगे का इसको क्या करना है आपको व्याकरण के पेज में लिखके रखना है व्याकरण में लिखके रखेंगे आप लोग नोटबुक बनाने के लिए बोला है मैंने बताया आपको पहले ही तो व्याकरण के पेज में यह सब होना चाहिए अब इदर देखो एक्जाम्पल्स यह जो मुहावरे है यह इस साल ही नहीं बलकि आपको जाके 10 स्टैंडर 12 स्टैंडर तक उपयोग होने वाला है इसके लिए आपको क्या करना है यह मुहावरा उनका अर्थ मुहावरे दिये गए हैं इदर एक कम से कम 30 तो है इसमें दिया है मैंने दिये हैं तो उनको लिखे उसका आर्थ लिखकर वाक्यों में भी कैसा प्रयोग करना है वह भी प्राक्टिस करो यह आगे जाके भी हायर क्लासस में भी आपको उपयोग होने वाला है आया के समझ में देखो असममंजस में पढ़ना उसका आर्थ क्या है असमंजस में पढ़ना, बोल्ड लेटस में दिया गया है इदर, तो वो सब मुहावरा है, उसका आर्थ उसके सामने है, किस प्रकार वाक्य में प्रयोग करना है, वो भी उदारण के साथ इदर explain किया गया है, समझा, असमंजस में पढ़ना, अर्थ उल्जन में पढ़ना, कभी-कभी कुशी से चमकना, बहूत कुश होना, उसका मीनिंग क्या है, आंके कुशी से चमकना, बहूत कुश होना, खिलाओने देखकर बच्चे के आंके कुशी से चमक उटी, कदम चूमना, सम्मान करना, हम लोग पैर पढ़ना, पैर पढ़ना करते कि नहीं, वैसा नहीं बोलना चा करना अर्थ योग्यता का परिच्छ देना क्या कमाल कर दिया उसने ऐसा बोलते बोलते हम लोग इन सबका उपयोग करते हैं लेकिन हमको मालूमी नहीं है कि वो मुहावरा है आया के समझ में कमाल करना योग्यता का परिचय देना वाक्य स्परदे में प्रत्थम आकर तुमने कमाल कर दिया कानों में रस गोलना सुनने में अच्छा लगना देखो कान का मीनिंग अलग होता है रस का मीनिंग अलग होता है गोलना का अलग होता है लेकिन सब मिलक के दूस consistent क्या है कानों में रस घोलना का अर्थ क्या होता है सुनने में आच्चा लगना संजा कोयल की आवाज हमारे कानों में रस घोलती है है खाई में धक्यलना अर्थ नुष्ट करना मम्मी ममी पपा ने मुझे खाई में दखेल दिया मेरे मित्र ने मुझे खाई में दखेल दिया मुझे किदर भी एड्मिशन ले लिया इसा सब हम लोग बोलते बोलते बात करते हैं लड़की बोलती है ममी पपा ने देखा ने ये ओ लड़का कैसा है मुझे खाई में दखेल दिया उसका अर्थ क्या होता है, नश्ट करना, कुछ वईज्ञानिक अविश्कार विश्व को विनाश की खाई में दकेल रहे हैं। इस अब आपको नोटबुक में लिखके रखना है। बहुत खुश होना, पाक्या अपने मन पसंद गीत सुनकर में बहुत कुछ से जूमूटा, खुशी से जूमूटा, गले लगाना, प्रेम से मिलना, गांधी जी ने दीन दुक्यों को गले लगाया, गर्व होना, गौरव का भाव होना, हमें अपने देश के सैनिकों पर गुल मिल जाना एक हो जाना वाक्य कुछ ही दिनों में मैं अपने नए सातियों के साथ गुल मिल गया तर्टीन चने के जाड पर चडाना जूटी तारिफ करना ये बैहाट करके रखो आप लोग है कि समझ में ये इंपॉर्टन्ट है बैहाट करके रखना है आपको जो योग्य नहों उसे चने के जाड पर क्यों चडाते हो 14 चारो खाने चित्त हो जाना पूरी तरह पराजित हो जाना वाक्य कुष्टी में रामदेव ने आईसा दाव मारा की रामदेव चारो खाने चित्त हो गये चारो खाने चित्थ हो जाना क्या रथे पूरी तरह पराजित हो जाना देखो पूरी रामदेव चारो खाने चित्थ हो गया मतलब पराजित हो गया हार गया next 15. चांद को शर्माना, बहुत सुन्दर होना, तुम्हारी बेटी तो चांद को भी शर्मा रही है 16. चेरे में कुशी भरना, सुख देना, चोटी सी मदद भी दुखी आदमी के चेरे में कुशी बर देती है 16. चक्के चुडाना अर्थ, होसला फस्त करना, रानी लक्ष्मी भाई ने दुश्मनों के चक्के चुडा दिये 16. जी जान से प्रैत्न करना, हर संबव उपाय करना, लोगों ने आग बुझाने के लिए जी जान से प्रैत्न किया 19. जीवन पत पर बढ़ना, उन्नती करना, विज्ञान के कारण आज हम अपने जीवन पत पर बढ़ रहे हैं जुट जाना, काम में लग जाना, सभी लोग विक्रम सिंग के प्रचार में जुट गए यही लिखना है, ऐसा कुछ नहीं है, आप लोग अपने मन से वाक्या में प्रयोग कर सकते हैं, एक्जाम में, ओके अपना ही टेक्सबुक में मुहावरा हार लेशन के पीछे देखो, सभानार्ती शब्द है, उसके निचे नए शब्द करके दिया गया है, उसमें मुहावरे भी है, कहावते है टप पड़ जाना, आर्थ क्या है, रुक जाना, बंद हो जाना, देखो आज के निउस में क्या आया, वीज खंडित होने के कारण, रेलवे ठप हो गया है, इस तरह के समाचार सुनने को मिलता है हम लोगों को टीवी पर, आया समझ में टप पड़ जाना, रुक जाना, सेट जी के जाते ही उनका सारा कारोभार टप पड़ गया, तहस नहस करना, आर्थ नश्ट करना, समुदरी तुफान ने उस छोटे से गाव को तहस नहस कर दिया, तार तार होना, जग जग फट जाना, गरीब लड़के की पुरानी कमिस तार तार हो गई थी, ताव खाना, कृद्ध होना, वाक्य जरासी बात पर तुम ताव क्यों खा रहे हो, दाव पेस लगाना, चाल चलना, वाक्य दाव पेस लगा कर उसने प्रतियो गिता, जीत ली, दीट लगाना, बुरी दृष्टी से देखना, नजर लगाना बोलते की नहीं वही, ये सुन्दर बच्चे को दीट न लगा दे, दोहरा होना, बहुत जुक जाना, बोज के कारण बुड़ा खुली दोहरा हो रहा था, दोका देना, बेइमान करना, व्यापारी ने दादा जी क्यों देशी घी के बदले नकली घी देकर दोका दिया, नजर रखना, ध्यान देना, चिन्ता मत कीजिये, हम आपके बच्चे पर नजर रखेंगे, नजर पढ़ना, आर्थ देखना, दूर खड़े शेर पर शिकारी की नजर पढ़ी, आया क्या समझ में? देखो, नाख कट जाना, बेई इज़ती होना, बेटे को चोरी के जुर्म में जेल को जाने से, सेर जी की नाख कट गई, आया क्या समझ में? नाख कट जाना, बेईजती होना, नाख भो सिकोडना, चेरे से गुरुना प्रकड करना, विखारीओं को देखकर सेजी नागवों विखोड़ने लगते हैं नाम उझ्वल करना यशस्वी बनना सूप्रसिद्द करना अच्छे अच्छे कामों धुआरा तुम अपना नाम उझ्वल कर सकते हो नाम करना मशुहूर होना दुनिया में नाम करना है तो कोई बड़ा काम करो नींद में खोना, गहरी नींद में सोना वह इतना ठका हुआ था कि बिस्तर पर पड़ते ही नींद में खो गया आया क्या समझ में इस तरह के आपको मुहावरे दिये गए हैं उनको सब बायार मुहावरे उनका अर्त बायाद करके रखो और आगे जाके बड़े क्लासस में आप अपने ही क्लास में आपको वाक्य में प्रयोकर करो में काम आएगा समझा नेक्स लेक्चर में हम मिलने वाले हैं कहावतें देखने वाले हैं कल के लेकटर में ऊसथ मिलेंगे तब तक पढ़ते रहो लिखते रहो घर में रहो सुड़क्षित रहो क्या करेंगे अभी आज का dancer क्या है आपका आज जो लोगों ने लेकशर में देखा ए प्याकरण में मुहा वरे topic लिखना है मुहावरे और उसके नीचे मुहावरे के परिभाशा लिखना है और उसके नीचे उदारण आर्थ के साथ उदारण भी लिखके रखेंगे यही आज का आपका home work कल के lecture में मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद बाइ